सीजो न्यूज हर खबर आप तर कि आज 22 मार्च रविवार को पूरे देश में जनता कर्फ्यू लगाया गया है जिसको ले करके पूरा देशवासी इस कर्फ्यू का समर्थन कर रहे हैं अभी जो हम नजारे आपके सामने दिखला रहे हैं वो बैरिया बस एक्स्टेंड की है जहां आप देख सकते हैं कि जनता कर्फ्यू लगने के कारण बसो का परिचालन पूरी तरह से ठप हुआ है और बैरिया बस एक्स्टेंड में यात्रियों का कोई भी कहीं से आने जाने की बेवस्थान नहीं दिख रही है बैरिया बस एक्स्टेंड की यह नजारा आपके सामने जो हम दिखला रहे हैं यहां पे आप देख सकते हैं कि किस परकार से बसो का ठहराब बैरिया बस एक्स्टेंड पराब में हुई है जहां दरभंगा, मधुवनी या बिहार के किसी भी जीले में चलने वाली बसों का कोई भी परिचालन नहीं हो रहा है और आप देख सकते हैं कि हर तरफ बसों का ठाराब आपको देखने को मिल रही है जैसा कि हम अभी आपको बताया कि अभी उत्तर बिहार के सबसे बड़े बस एस्टेंड का है जाने वाले बैडिया बस एस्टेंड की यह नजारा अभी सुभा के 9.9 की करिब हुई है और आपको बता दे कि परधान मंतरी नरेंदर मोदी द्वारा बीते 9.9 को करोना वाइरस को ले करके पूरे देश में जनता कर्फियू लगाने का आग्रह निवेदन किया गया था जिसको ले कर आज पूरे देश में भारत के नागरिक इस जनता कर्फियू का समर्थन कर रहे हैं बैडिया बस एस्टेंड पर आपके बाद अभी हम खरे हैं मुझपरपूर सहर के बैडिया गुलंबर चौक पे जो बैडिया गुलंबर चौक शहर के बिभीन परमुख चौक चौड़ायव को जोडती है और यहां का नजारा हम आपके सामने दिखला रहे हैं चौर तरफा बैडिया गुलंबर पे बंद का नजारा देखने को मिल रही है जनता करफियू को लेकर यहां के बैडिया गुलंबर चौक के जो भी परतिष्ठान है वहां के बेवसाईयों ने अपनी अपनी परतिष्ठानों को बंद कर घरों में रहना निर्नाय लिया है आप देख सकते हैं कि बैडिया गुलंबर चौक पे अनेको दर्जनों ऐसी दुकाने आपके सामने हम दिखला रहे हैं जो पुर्ण रूप से बंद पड़ी हुई है और यहां के बेवसाई लोग अपने अपनी परतिस्थान को बंद करके जनता करफ्यू को समर्थन देते जारा आपके सामने दिख रही है सडक के दोनों ओर सडकों पे ट्रक की लंबी कतार देखने को मिल रही है और जनता कर्फ्यू को लेकर ट्रक चालक भी अपने अपने ट्रक को इने चठाइस के दोनों तरफ ट्रक को लगा करके इसका समर्थन करते दिख रहे हैं ट्रक चालक ट्रक में ही अंदर बैठ कर ट्रकों का पड़ी चालन बंद किये हुए हैं चांदनी चौक से होते हुए अभी हम पहुँचे हैं मुझपडपूर्पूर्शार के ही काटी छेतर के सुधा डेड़ी के पास जो NH 28 और NH 57 को जोड़ने वाली यह चौड़ा है जहां पे आप देख सकते हैं कि पुर्ण रूप से यह करफ्यू के कारण पुर्ण रूप से सरकों पे गारियों का पड़ी चालन पुर्ण रूप से पंद दिख रहा है और सरक पुरी तरह से सुनसान दिख रही है आप देख सकते हैं यह नजारा काटी छेतर के सदातपूर इस्थीत सुधा डेरी के समीप जो NH 28 और NH 57 दरभंगा मोर की यह नजारा यह द्रिश हम आपके सामने दिखला रहे हैं जहां पे आप देख सकते हैं कि किस परकार से सरक पुरी तरह से सुलिशान पड़ी हुई है जनता करफ्यू को लेकर आज 22 मार्च रभीबार को सुभा 7 बज़े से रातरी 9 बज़े तक परधान मंतरी जी द्वारा किये गए आगरह को पालन करते हुए सीजो निउज पड़ी बार आप तमाम नागरीकों से आगरह करता है कि इस जनता करफ्यू का पालन अवस्य करे और अपने अपने घरों में ही रहे आईए करोना वाइरस के ब्रूध लडाई हम एक जूट हो कर लडे सीजो निउज आप तमाम नागरीकों से यह अपील करता है कि 22 मार्च रविबार को सुभा 7 वे से नातरी रातरी 9 बजे तक अपने अपने घरों में रहकर करोना वाइरस के ब्रूध लडाई को एक जूट हो कर लडे मैं दिलजीत गुपता संबादाता सीजो निउज मुझापरपूर